दोस्तों सब्जियां ऐसी चीज है जुसके बिना और मैं कोई भी जीवित में रह सकता सब्जियां आपके खाने की प्लेट में होनी ही चाहिए आपको बेशुक जंग फूड पसंदो लेकिन एक चाइम के बाद आप उससे भी बूर हो जाते हैं और बहुत जरूरी होता है सब सब्जियां आपकी प्लेट में जरूर हो और यही वजा है कि जब लॉक्डाउन भी हुआ तो एसेंशियल में सब्जियां तो आनी थी तो यह दुकाने कभी भी बंद नहीं हुए और जो लोग दूसरा कारोबार करते थे उन्होंने भी यह सब्जियों का बिसनस करना शुर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स मिलती रहे हमारे वीडियो जो लेकर तो चलिए आज बात करते हैं कि किस तरह से सब्जियों का बिसनस आप शुरू कर सकते हैं सब्जी व्यवसाइख शुरू करने से पहले यह बहुत जरूरी है कि आप यह सोच लेए कि आपको अपना व्यवसाइख किस तर पर शुरू करना है आज हम बात करेंगे कि कैसे आप सब्जी व्यवसाइख को छोटे सतर पर शुरू कर सकते हैं सब्जी व्यवसाय शुरू करने के लिए जरूरी योगिता ये कैसा व्यवसाय है जो कोई भी कर सकता है इसके लिए आपका पड़ा लिखा होना जरूरी नहीं है इस व्यवसाय का कम या जादा शिक्षित होने से कोई मतलब नहीं है जोहें आप कितने भी बड़े हैं तब भी आप ये विवसाय कर सकते हैं सब्जी विवसाय के लिए कुछ जरूरी कारे अपने विवसाय को शुरू कहां करना है मतलब जगा सुनिश्चित करें एक बार जगा चुल लें तो कुछ जरूरी बातों का ध्यान दे सब्जी के विवसाय में शामिल कारें में ये तैक करना शामिल है कि उपच को कैसे बढ़ाएं अपनी सब्जी और फलों का उतपादन खेत में कर सकते हैं या बगीचे के एक पैच पर या छट के स्थान पर भी छोटे से शुरू कर सकते हैं या फिर आप किसानों के साथ मिलकर काम कर सकते हैं अगले कारे में खेतों से ताजी सब्जीयों को ले जाने के लिए यही ट्रांस्पूटेशन में निवेश करना या उसकी विवस्था करना शामिल है जबकि ये तैक करना कि सब्जीयां ताजी और बरकरार हैं ये भी ज़रूरी है, सबसी विवसाय में लगने वाले सामार, हरी सबजियां, तराजू सबजी तोलने के लिए, सबजी रखने के लिए टोकरी, पेपर बैग या पॉलथिन बैग. सबजी विवसाय की लागत, इस विवसाय में मुख्य खर्चा है दुकान का किराया और सबजियों की खरीद में आने वाली लागत, सबजियों का वेपर शुरू करने के लिए 10,000 तक निवेश करना पड़ सकता है, ये पूरी तरह आप पर है कि आप कितना निवेश कर सकते हैं आप शिरुवात में कम सबजियां खरीद कर उन्हें बेच सकते हैं और फिर उससे हुई कमाई से नई सबजियां खरीद सकते हैं, अगर आप सबजी मंडी में सबजी बेच रहे हैं तो दुकान का किराया भी देना होगा सबजी वेवसाय में मुनाफ़ा निश्चित नहीं होता है, इस वेवसाय में कमाई इस बात पर निर्पर करती है कि कितनी बिकरी हुई, जितनी जादा बिकरी उतना जादा मुनाफ़ा, इस वेवसाय में जितना जल्दी और जितनी जादा बिकरी होगी उतनी आंदनी जाद यह लेकिन जैसे जैसे आपका वुपार बढ़ता जाएगा उसके बाद आपको अपने वुपार का पंजिकरन कराना कड़ेगा कुछ बातों का रखें खास खया सबजी की दुकान खोलने से पहले आपको सबजी customer के बारे में में जानकारी रखना चाहिए जैसे सबजी की variety उनके खराब होने का समय सबजी का रंग अकार की जानकारी होना बहुत जरूरी है यदि आपको ये जानकारी रहेगी तो आप आसानी से सब्सी बेच और खरीद पाएंगे आपको सब्सियों की गुणवत्ता की पहचान होनी भी जरूरी है आप देख परकर ही सब्सी बेचें आपको पता होना चाहिए कि आपकी सब्सी कब खराब हो सकती है आज की समय में ग्राहक कुछ ना कुछ डिसकाउंट चाहता ही है इसलिए आप अपनी सब्सी के साथ फ्री में थोड़ा से धनिया या हरी मेर्च डाल दे जिससे ग्राहक खुशो कर आपकी दुकान पर बार बार आए शिरुवात में आप अपनी ग्राहक बनाने के लिए थोड़ा सा कम लाब कमाए और जितना हो सकता है सस्ते सस्ते सब्सी बेचे आपकी दुकान से ग्राहक संतुष्ट हो जाएंगे तो बार बार आपकी दुकान पर ही सब्सीया लेने आएंगे आप शिरुवात पे उतनी ही सबजियां खरे दे जितने एक दिन में आप बेच सकें जादा सबजियां लेने से खराब हो सकती है और आपका शिरुवात से ही नुकसान हो सकता है तो देखा आपने किस तरह से सबजियों का बिजनस आप शुरू कर सकते हैं ओके क्रेडिट, बिजनेस ओके है.